हेलो एब्रीवन केसे हैं आप सब आज का ब्लोग किसे इस तरह से है कि हमें सावन में पुजाई करना होता है मतलब गाउं में यह जो पूजा करते होते हैं तो सावन में एक हफ्ता तक पूजा चलता होता है लास्ट जो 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 जैसे हफ्ता होने स्टार्ट होता है तब से यह तक उसके होग सरफ से तुन हीडारे हैं आप मेंने खीड बना लिया दिया। नहीं हीद हैं इसे ही पुझा करते हैं गां में मुझे पता नहीं हैं चील में फिर में को देख देने कैसे पूजा कि यह है कि जो इसमें खीर बनाया जाता है ना उसके नहीं डालना होता है मतलब दू चावल पानी के साथ ही बन जाता है और उसके बाद जब आपको खाना हो चड़ाने के बाद तो आप उसमें डाल सकते हैं तो ममी ने काउंट ओंट करके रख दिया और अब इसी रो करना है तो देखके कर सकते हैं क्योंकि आधिकतर जो पहुहती है ने सास को पही कर देते होती होताई इसमें पुजाई में बना कर रखती हम कि मुझे कुछ समझना है तो मैं उसे देखकर सीख सकोूनों और देख proud मुझे कि ममी ने पुजाइा जो लगता है वह guy इस जब खीर चड़ा देंगे तब इसमें लॉंग और इलाइची होती है नहरी वाली वो डाला जाता है इसमें तो ममी सुभा से लगे थे इधर पूजा की तरह मतलब मंदिर को सजाने हो जाने में में सुभा से साफ सफाई करके लगी थी आपनी परशाद को बनाने के लिए ममी ने इसी परशाद मेंते सभी देवी देवता को दे दिया मतलब कहते हैं न कि सब जो हमारे भगवान होते हैं मतलब कहती हैं कि अगopard UH जनमाश मिमान के चलिए तो अगर उनके लिए आपने कुछ बनाया तो सब को दीजिए क्योंकि सब भी जो है ना उसका बेट करते हैं जजार करते हैं कि हमें भी समें मिलेगा और यह देखिए ममी ने इस तरह से लॉंग लाइस ची रख दिया है और इसके बाद ममी सिंदूर का टीका करने वाली है इसके उपर ही तो मैंने बहुत बार देखा है ममी जैसे पुझा करते हैं लेकिन भूल जाती हूं तो आज मुझे सोचा कि मेरा ब्लॉग भी शूट हो जाएगा और साथ में रिकॉर्ड भी रहेगा मेरे पास तो मैं इसे जब चाहें देख सकती हूं तो यह देखिए आज जो सिंदूर होते हैं मैं ममी ने पीला रंग का लिया है और हलका हलका इन रोटियों पर लगाएंगी और कहते हैं यह जो हमारी घर की देवी होती हैं तो उनके लिए यह सब भूग लगाया जाता है और इस तरह से ममी ना पुझा करने के बाद ऐसा भी बोलती है कि अगर कुछ गल्ती हो गया तो जात कर देते हैं तो ममी हाप पर टीका लगा रही है और आज सुबह से हमारा यही काम था रात को ही सारा कम आधा कर लिए लेकिन सुबह से लग गए ते पुरिशाप सफाई में तो किसी तरह से हमारा यह फीचिव पूझा हो रहा है न 10 बच के हैं और सुबह के सुबह के 10 तो पहले यह वहला पूजा कर लेंगे उसके बाद मम्मी मंदिर जाएंगी जल चड़ाने कर देखिए लाश्ट में इस तरह से पानी वारा जाता है इस तरह से मतलब ज्यादा गाओं में और जैसे जो गाओं में बहुत से अलग रह रहे हैं तो आपको तो उसके रूल मानने ही होंगे तो सिंपल बात है कि आप जो जिससे जो हमेशा आप देते आए अपने भगवान को और वो आप से उमीद लगा कर बैठते हैं कि उनको मिलना है तो उन्हें जरूर दे तो इसलिए गाओं तो ममी जान नहीं ताते हैं तो ममी यही पर सावन के जो है पुजाई कर लेते हैं औ यह देखिए उसके बाद इस रोटी को हम वापस इस थाली में रख ले रहे हैं क्योंकि इस रोटी को परशाद के रूप में खाएंगे आपको आज का व्लोग मेरा कैसा लागा कॉमन बक्स में बताईएगा और आपके हां कैसे पोजा होता है